दो और दो का जोड़ हमेशा चार कहाँ होता है? जी हाँ, निदा फाजली ने यह शेर ज़िंदगी के लिए और रिश्तों के लिए कहा था, लेकिन गणित में, चुनाव में और बहुमत के आंकड़ों में दो और दो का जोड़ हमेशा चार ही होना चाहिए। लेकिन इस बार न्यूज़ चैनलों ने जो EXIT POLL कराए हैं, उसमें बहुत अजब गजब खेल किया है। दो और दो का जोड़ कहीं पाँच है, कहीं तीन है और कहीं सात और आठ तक पहुँच गया है। तो आज हम चुनाव चक्र के इस विशेष एपिसोड में बात करेंगे EXIT POLL के बरक्स ग्राउंड की आवाज़, सर्वे की हकीकत के बरक्स जनता की आवाज़, वो लोग क्या कह रहे थे, क्या सोच रहे थे। और इसके लिए हमारे साथ आज बात करने के लिए हैं हमारी वरिष्ठ सहयोगी, वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह, जो ग्राउंड पर गई, लगातार चार राज्यों का उन्होंने चुनावी दौरा किया, Election Pulse आपके सामने पेश किया। हम उनसे बात करेंगे। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। तो भाषा जी, मतदान खत्म हो चुका है,
EXIT POLL आ चुका है।
मतगणना कल 3 दिसंबर को होगी, चार राज्यों की मतगणना होगी, पहले पांचों की होनी थी, mizoram की 4 दिसंबर को होगी। तो आप इस समय जो EXIT POLL, जो आपने कहा EXIT POLL आ गया और उसी से सारा कंफ्यूजन, सारा सस्पेंस बना और लोग ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर हो क्या रहा है। अगर EXIT POLL इतना बड़ा साइंस है तो उसमें इतना वेरिएशन क्यों है, इतना अंतर क्यों है? कई जगह जैसे मैंने कहा कि दो और दो का जोड़ पाँच भी हो गया, सात भी हो गया, आठ भी हो गया, तो ऐसा क्यों हुआ? हम उसके नंबर हम अनाउंस नहीं करेंगे, पर हम जनता की आवाज़, जनता का मूड, जो Election Pulse आपने पकड़ा, जो जनता की नब्ज आपने पकड़ी, वो जानना चाहेंगे बारी बारी हर राज्य के संदर्भ में। तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन जो क्रिएट किया गया है, वो जानबूझकर किया गया है या वो ऐसे आंकड़े उन्हें मिले हैं, वो है madhya pradesh. तो madhya pradesh की जनता जब आप गई उनके बीच, उनका फीडबैक क्या था वो हमें बताइए, हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, एक बात बहुत साफ है कि madhya pradesh बहुत ख़ास है इन पांच राज्यों में, क्योंकि जिन राज्यों की हम बात कर रहे हैं उसमें सिर्फ madhya pradesh में ही भारतीय जनता पार्टी का शासन रहा है 18 सालों से। पिछली बार भी जनता ने जब चुनाव हुआ था 2018 में तो भी वोट दिया था कांग्रेस को, और फिर जैसा हम जानते हैं जोड़ तोड़ और बाकी सब राजनीति के तहत इन्होंने operation lotus, the great operation lotus की वजह से शिवराज जी वापस आ गए।
Operation lotus,
तो इसलिए कंफ्यूजन होना बहुत लाजमी था, वो बहुत ज़रूरी भी था कंफ्यूजन होना। लेकिन ज़मीन पर एक बात बहुत साफ थी कि मैं बाकी और लोगों की नहीं बात कर रही, मैं सबसे पहले बात करूंगी कि अगर आप भाजपा का प्रचार देखिए, भाजपा के जो कार्यकर्ता थे, जो भोपाल से लेकर इंदौर से लेकर उज्जैन, मालवा, विंध्य तमाम जगहों पे थे, वे सारे लोग कंफ्यूज थे और उनकी कंफ्यूजन का सबसे बड़ी वजह थी कि शिवराज शिवराज सिंह चौहान को मोदी जी ने साइडलाइन कर दिया था।
चेहरा नहीं थे मुख्यमंत्री पद का।
जितनी जगह बैनर पोस्टर था वहां पे कहीं पर भी शिवराज नहीं, एमपी के मन में मोदी टैगलाइन था चुनाव प्रचार का।
जी।
और इसकी वजह से एक नीचे तक ये मैसेज गया कि शिवराज जी तो इस बार मुख्यमंत्री नहीं बनने वाले हैं। और शिवराज जी की नाराजगी भी बहुत साफ थी। बहुत से लोगों ने उसको नरेंद्र सिंह तोमर के साथ जिस तरह से उनके बेटे को लेकर जो वीडियो आया, सारी चीज़ें आई कि इतने बड़े पैमाने पर रिश्वत ली, सारा आरोप जो लगा, उससे जोड़कर भी देखा भाजपा की इन फाइट को। आ, लोग साफ तौर पे बोल रहे थे कि इतना पैसा, भाई बहुत पैसा, लाडली स्कीम जो उनकी प्राइम स्कीम है जिसमें करीब 1250 रुपए हर महिला को देने का वादा शिवराज जी ने कहा। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, राखी से शुरू हुआ और 3000 तक बढ़ा देंगे।
और इसे तीन हज़ार तक बढ़ा देंगे और
इन सब के बावजूद लोगों में बदलाव की बात थी। लोग कह रहे थे कि अब बहुत हो गया, अब चेंज चाहिए।
तो बदलाव के डर से ही शिवराज को साइडलाइन किया गया था कि भाई इतना एंटी इनकम्बेंसी है, इतना लंबा दौर है, शिवराज लगातार मुख्यमंत्री रहे तो इसलिए शिवराज को साइडलाइन कर कुछ गुस्सा शांत कर दिया जाए।
जी देखिए, अब इसके बारे में मोदी जी मध्य प्रदेश के मन में है कि नहीं है ये तो पता नहीं, लेकिन मोदी जी के मन में क्या था ये तो किसी को नहीं पता है। मोदी जी कभी बताएंगे भी नहीं जनता जनार्दन को, और हम जैसे पत्रकारों को तो बिल्कुल भी नहीं। तो एक बात साफ थी कि यहाँ पर चुनाव मोदी जी के नाम पर लड़ा गया। मोदी जी लगातार मतलब भाषणों में शिवराज का नाम नहीं ले रहे थे, वो लास्ट मोमेंट पे उन्होंने एक दो बार नाम लिया, वरना कोई योजना, सारी योजना केंद्र की योजना के बारे में थी। माहौल साफ था कि भाजपा के लिए एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा थी। सिर्फ शिवराज ही नहीं, बाकी जो भाजपा का पूरा क्योस था, हम सब ने देखा कैलाश विजयवर्गीय को जिस तरह से उतारा, नरेंद्र सिंह तोमर को जिस तरह से उतारा, और उससे जो एक बड़े पैमाने पर, और मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आया कि लोग जिस तरह से ज्योतिरादित्य सिंधिया को याद कर रहे थे, खासतौर से पूरा जो ग्वालियर बेल्ट है, मतलब पिछली बार वो मुख्यमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर अपना दम ठोक रहे थे कांग्रेस में, और इस बार वो पोस्टर में इतने छोटे से नजर आ रहे थे कि आपको ऐसे लगा के देखना पड़ेगा कि कहाँ खड़े हैं, यहाँ तक कि अपने इलाके में जो ग्वालियर उनका इलाका माना जाता है।
एक आ,
तो जनता का जो मूड था, चाहे वो सफाई कर्मचारी हो, चाहे वो दलित समाज हो, चाहे वो रोज़मर्रा का कामकाज करने वाले लोग हों, या फिर किसान, जबकि किसान वाली किश्त उन्होंने बिल्कुल चुनाव के समय रिलीज की, पहले दिन रिलीज हुई, लेकिन एक बड़े पैमाने पर लोगों ने कहा बहुत हो गया, अब बदलना तो चाहिए।
जी पहले दिन रिलीज़ हुई।
मैं कह रही हूँ भाजपा के लोग कह रहे थे कि अब शिवराज जी को तो जाना चाहिए, तो बदलाव के लिए।
जी यही रिपोर्ट हुई कि एक तो बदलाव और उबाऊपन भी आ गया था कि भाई अब बहुत हो गया।
और कमलनाथ कमलनाथ और कमलनाथ जो है कोशिश भी जिस तरह से उन्होंने की, क्योंकि यहाँ पे जो कांग्रेस का चुनाव प्रचार था वो बाकी राज्यों में अलग था, यहाँ पे वो भी वही कार्ड खेल रहे थे, वही बाबाओं के पैर छूना, बाबाओं का अवभगत करना।
फिर भी सांप्रदायिक कार्ड वैसे चला नहीं वहाँ धर्म और उसका।
हाँ और हाँ और मध्य प्रदेश में ये भी खासियत थी कि कोई सांप्रदायिक कार्ड चल ही नहीं पाया। जो बुलडोजर की राजनीति वो उत्तर प्रदेश से उधार लेकर गए थे, क्योंकि बुलडोजर मामा भी बने थे।
या राम मंदिर? जी।
और राम मंदिर अगर आपको याद हो तो शुरू में तो बैनर पोस्टर में पीछे था, लेकिन लास्ट फ़ेज़ में किसी बैनर में राम मंदिर नहीं दिखाई दिए।
अच्छा, एक मैं खास इसमें सवाल पूछूँगा। आपने कहा जनता, जिस तरह आपने कई वर्ग गिनाए, महिला, एक ये बहुत जोर शोर से बताया जा रहा है कि महिला ने बहुत ज़्यादा bjp या शिवराज मामा या मोदी जी को बहुत पसंद करते हैं और उनके लिए वोट किया, तो महिलाओं से जब आपकी बातचीत हुई तो किस तरह का फीडबैक मिला?
देखिए, महिलाओं, अगर आप जो कुछ रिपोर्ट्स आपको दिखाई भी दे रही हैं, उनमें तमाम, मैंने कोशिश यही की थी कि मैक्सिमम महिलाओं से बातचीत हो और उन महिलाओं से जिन तक सरकार की योजनाएँ पहुँचती हैं। लाडली योजना, भाई लाडली योजना कोई मध्यम वर्गीय महिला तो नहीं ले रही, मिडिल क्लास वाली ना महिला ले रही है ना अपर क्लास या नौकरी पेशा नहीं ले रही है।
जी जी जी।
इसलिए तमाम महिलाओं के भीतर एक नाराजगी ये थी कि यह चुनाव के समय किया है। आप देखिए, लड़कियाँ बोल रही हैं, जो नौजवान लड़कियाँ हैं, कि अरे भाई आपको पाँच साल में हमारी याद नहीं आई, आप चुनाव के समय ही, राखी के समय ये सारी शुरू करते हैं।
जी।
तो एक मुझे लगता है कि जनता के भीतर ये अवेयरनेस और ख़ासतौर से महिला मतदाताओं के भीतर ये जागरूकता कि ये सब कुछ हमें लुभाने के लिए हो रहा है, सिर्फ चुनाव के वजह से हो रहा है।
चुनाव के लिए हो रहा है। मतलब पर ये जो मोदी गारंटी जो है, मोदी गारंटी जो कह रहे हैं, तो वो मोदी गारंटी का क्या रहा?
और गैस भी एक बहुत बड़ा,
कुछ चला मोदी गारंटी?
देखिए मोदी गारंटी का क्या चला नहीं चला ये तो अब ज़मीन पे पता मतलब कल कुछ ही समय बाद पता चल जाएगा। लेकिन इसने एक नाराज़गी ये पैदा की कि बड़े पैमाने पे जो अलग-अलग चेहरे प्रोजेक्ट कर रहे थे, उनको लग रहा था कि मध्य प्रदेश का हरियाणा मूवमेंट होगा, कोई खट्टर जी आएंगे, जिस तरह से हरियाणा की राजनीति में आए वैसे मध्य प्रदेश में किसी को ले आएंगे।
हम्म।
लेकिन मध्य प्रदेश में शिवराज बहुत जमे जमाए नेता हैं, नीचे तक हैं, थोड़ा आगे लाए और लाडली को भी बोलना शुरू किया उन्होंने लगातार।
तभी उसने बिल्कुल आखिरी समय में थोड़ा आगे लाए और आज भी, हाँ ये तो पर ये अगर जीत होगी तो मोदी जी की होगी और हार होगी तो शिवराज की होगी, किस?
तो सौ फीसदी शिवराज जी की होगी और नड्डा जी की होगी।
अच्छा, तो अभी हम क्योंकि छोटे छोटी हमें पांचों राज्यों पर बात करनी है, तो मध्य प्रदेश से हम आगे बढ़ें राजस्थान, वहाँ भी थोड़ा पेच फंसा हुआ है। जो EXIT POLL कह रहे हैं, हम आंकड़े तो अनाउंस नहीं कर सकते क्योंकि हमने उस तरह का कोई सर्वे नहीं किया, पर जनता का मूड राजस्थान में क्या है?
देखिए, राजस्थान में गहलोत की जो योजनाएं थी वो उससे लोग आ, खुश थे। बड़े पैमाने पे ये था कि हाँ लोगों को फ़ायदा मिला है और ख़ास तौर से जो वंचित समाज है या गरीब समाज है उसको फ़ायदा मिला है। लेकिन जैसे वहाँ से एक जो बहुत बड़ा चेहरा बालकनाथ का आया, जिसे राजस्थान का योगी आदित्यनाथ बताया जा रहा है, क्योंकि सेम नाथपंथी के हैं वो भी, और अलवर में और इस पूरे इलाके में जिस तरह से बालकनाथ को खुली छूट दी गई नफरत फैलाने की, लगातार मुसलमानों के खिलाफ
योगी कहा जा रहा है जी। हम्म।
भाषण हम्म।
भाषण देने की। मैं उसी इलाके से मैंने अपनी चुनावी कवरेज शुरू भी की। लेकिन उस तरह से नफरत, क्योंकि एक तरफ वो था और आप दूसरी तरफ जाएंगे उदयपुर और वो वाला इलाका, वहाँ उनको पुरानी घटना याद आ रही थी जिसमें खुद भारतीय जनता पार्टी के ही लोग फंसे हुए थे, कन्हैया लाल का जो मर्डर हुआ था वो।
जी।
इन दोनों को सेंटर करते हुए भाजपा की पूरी कोशिश थी कि राजस्थान में सांप्रदायिक ध्रुवीकरण किया जाए, आ, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर इस तरह का ध्रुवीकरण नीचे नहीं दिखाई दिया। उसमें दूसरी चीज जो हुई कि एक रिवाज है भाई, रिवाज है कि भाई हर पाँच साल में राजस्थान बदलता ही बदलता है।
हाँ ये एक बात।
लेकिन इस बार गहलोत के पक्ष में बात ये थी कि वसुंधरा पिछली बार की तरह नाराज थी, इस बार उनको मनाने की कोशिश हुई, थोड़ा बहुत मानी भी, लेकिन लास्ट मोमेंट पर फिर उनके साथ जिस तरह से व्यवहार हुआ वो संदेश बहुत नीचे गया कि ये नाराजगी है।
जी। हम्म उन्हें जी।
तो मुझे तो लगता है, हाँ, और दूसरी बात मुझे लगता है कि बालकनाथ के नाम पर बड़े पैमाने पर राजस्थान का जो भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस का बैकग्राउंड है, जो आ, काम बहुत पुराना है राजस्थान में, वो इससे बहुत खुश नहीं।
और सीएम का चेहरा भी वो सीएम से नीचे कहीं जाएँगे नहीं और उन्हें प्रोजेक्ट नहीं किया गया।
कांग्रेस के लिए मुश्किल ये थी कि उसको जो कायदे से समझौते करने चाहिए थे, खासतौर से भारतीय ट्राइबल पार्टी जो एक बहुत अहम भूमिका अदा करती है, बीटीपी, उदयपुर और पूरा जो जोन है इसमें, वहां पे उसने मिस किया।
छोटी पार्टियों से। बीटीपी हम्म।
और दूसरी तरफ मुझे लगता है कि एक हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि सचिन पायलट की जो साइलेंस था, जो खामोशी थी, क्योंकि लोग तो मुझे सीटों पे बता रहे थे कि इस सीट पे वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, गुजर में किसको सपोर्ट कर रहे हैं, और आ, हाँ, और वधु और और यहाँ रमेश बिधूड़ी को उन्होंने उसी बेल्ट में उतार रखा था।
तो जो इन फाइट है, जो उनकी अंदरूनी लड़ाई थी, उसका भी असर होगा। बस तो कमलनाथ के गहलोत के पक्ष में एक तो उनकी योजनाएँ, खासतौर से चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना जो थी उनकी, और ओपीएस का भी मामला जो था, वो भी ओपीएस बचाने के लिए लोग वोट कर रहे थे इस बार, ये वहाँ से ये बात खबरें आई।
जी। हम्म, जी,
साथ ही साथ जाति जनगणना भी उन्होंने अंतिम समय में, हाँ, तो ये सब ये एमपी में भी जो एक बता रहे हैं, पर मज़ेदार ये है कि EXIT POLL जो दे रहे हैं, जो आ, आ, मतलब कुछ EXIT POLL तो बिल्कुल ऐसे दे रहे हैं कि दोनों को बहुमत मिल सकता है।
लोग नाराज अग्निवीर पर भी थे। हाँ, नहीं, और अग्निवीर पे भी लोग नाराज थे, अग्निवीर पे भी नाराजगी थी। हाँ।
बहुत कंफ्यूजन है, मतलब आपको वहाँ एक सौ निन्यानवे सीट हैं और आंकड़ा जिन पर चुनाव हुआ है 200 सीटें हैं वैसे, और आंकड़ा जो है सौ का है इसमें, तो इंड, जो इंडिया टुडे एक्सिस माई उनसे छियासी से एक सौ छः सीटें कांग्रेस को दी हैं, ठीक है, ये बहुमत के आंकड़े से ज़्यादा।
हम्म हम्म
भाजपा को भी 80 से 100, यानी 100 पहुंच गया तो वो भी बहुमत, तो यानी चित भी मेरी पट भी मेरी, दोनों कई इस तरह के वो आए हैं तो राजस्थान में।
हम्म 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 हम्म।
अब जी
और यहाँ मुकुल मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगी, दोनों राज्यों का जहाँ हम जिक्र कर रहे हैं, खासतौर से मध्य प्रदेश, जिस तरह से बैलेट पेपर खोले गए, ये एक बड़ा खौफनाक चिन्ह है हाँ मध्य प्रदेश में कि जिस तरह से बैलेट पेपर खोले गए और पोस्टल बैलेट खोले गए और वो भी बिना कांग्रेस को मतलब बिना कांग्रेस सहित तमाम पार्टियों को आपको इत्तला देनी पड़ती है जब आप बैलेट पेपर खोलते हैं और आज तक जी।
हाँ, वो तो मध्य प्रदेश की बात आई है। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी। जो पोस्टल बैलेट थे। जी। विपक्ष हाँ। जी जी। हम इस पे भी बात करेंगे अभी जो आ, मुझे लगता है EXIT POLL भी शायद इसीलिए कुछ गड़बड़ा रहा है। आ, हम अब मध्य प्रदेश से चलें अगर छत्तीसगढ़ पे लगभग एक मत है सब कि कांग्रेस की सरकार लौट रही है।
जी।
तो उस पर हम एक बहुत संक्षिप्त टिप्पणी आपकी कि उसके लिए क्या जी।
लेकिन देखिए छत्तीसगढ़ में लौट रही है लेकिन दिक्कत मुझे लगता है कि बस्तर बेल्ट में होगी कांग्रेस को। और क्योंकि वहाँ पर एक नाराज़गी थी जिसे भूपेश बटेल बघेल जो है मैनेज नहीं कर पाए। और दूसरी दिक्कत होगी कि जिस तरह से उनके करीब 25 विधायकों के ऊपर बताया जाता है कि ईडी ने पहले एक राउंड प्रेम वार्ता की थी <laughs> तो अगर कांग्रेस के पास पिछली बार तक की सीटें या उससे ज़्यादा सीटें नहीं मिली, बघेल खुद भी ये पर्सनल टॉक में इन्होंने शेयर भी किया है, तो उनके लिए हो सकता है कि छत्तीसगढ़ के लिए महाराष्ट्र मोमेंट हो जाए।
जी जी।
तो इसकी सारी कियासबाजी सारी कियासबाजी है।
हाँ वो तो देखिए सभी जगह है। पिछली बार मध्य प्रदेश में ये सब हुआ और तमाम जगह महाराष्ट्र में हमने देखा नब्बे सीटें हैं कुल छियालीस का आंकड़ा है जिसमें बहुमत का और कुछ जो पोल हैं वो पैंतीस से पैंतालीस भाजपा और चालीस से पचास तो
जी। हम्म। और और जो भूपेश के साथ ये भी फायदा है उनके साथ, वो बेहतर कम्युनिकेटर हैं, जो उन्होंने योजनाएँ की उनका प्रचार प्रसार नीचे तक, अशोक गहलोत यहाँ पर मात खाते हुए दिखाई देते हैं। उन्होंने योजनाएँ बहुत अच्छी की आखिरी मोमेंट पे।
पर लेकिन छत्तीसगढ़ में भी छोटी पार्टीज़ को साथ नहीं लिया वहाँ भी कई पार्टीज़ महत्वपूर्ण हो सकती हैं जब रिजल्ट आएगा।
जी हम्म। हाँ जी।
अब हम चलें तेलंगाना दक्षिण का एक राज्य।
जी।
ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये राज्य तो राजस्थान और मध्य प्रदेश यहाँ तो एक जगह bjp एक कांग्रेस लेकिन दक्षिण का राज्य जो पूरी राष्ट्रीय राजनीति को भी प्रभावित करेगा आने वाले दिनों में 2024 सामने है वो है तेलंगाना। वहाँ बहुत बड़े उलटफेर की संभावना बताई जा रही है। कांग्रेस जो बिल्कुल एक तरह से ज़ीरो थी मतलब पीछे थी बिल्कुल एक तरह से हाँ उन्नीस सीटें थी मतलब ज़ीरो नहीं मीन्स मतलब मेरा कहना कि जैसे कहा जाए राख से उठी है है ना?
उन्नीस उन्नीस विधायक थे इसके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो और वो अट्ठासी सीटों पर थी बीआरएस। अचानक से ऐसा क्या हुआ और वहाँ क्या मूड आप आपने वैसे रिपोर्ट किया Election Pulse में कि लगातार वहाँ कांग्रेस टक्कर में है कड़ी तक लेकिन अंत तक आते आते अब आपको क्या फीडबैक मिल रहा है और वहाँ जो EXIT POLL बता रहे हैं उसी के अनुसार बड़ा फेरबदल होने जा रहा है कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है?
देखिए, मुझे लगता है कि कांग्रेस का जो मूड भी था, क्योंकि हम भी जब रिपोर्टिंग करते हैं तो बहुत कोशिश करते हैं कि ये ना बोल दें कि नहीं जी इसकी सरकार बन रही है, हमें करना भी नहीं चाहिए, ये बुनियादी तौर पे हमारा काम भी नहीं है।
जी जी।
लेकिन चुनाव खत्म हो चुका है तो मुझे लगता है कि कांग्रेस के पक्ष में जो वेव थी वो पिछले छः महीनों में अगस्त से जो बिल्डअप होना शुरू हुई है, और इसमें एक बहुत अहम योगदान, बहुत खामोशी से जो काम हुआ है, रेवंत रेड्डी वहाँ पर कांग्रेस के सबसे बड़े चेहरे और मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी बताए जाते हैं।
लेकिन अब जब चुनाव खत्म हो चुका है जी।
उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा के समय जिस तरह से काम किया वहाँ पर, क्योंकि कांग्रेस का इलाका रहा है ये पुराना आंध्र में, और इसमें पहली बार कांग्रेस ने ये कहा कि तेलंगाना हमारी वजह से बना।
जी।
सोनिया अम्मा ने ये साइन किया, वो तमाम जगहों पे नीचे तक पहुँचा कि भाई देखिए ये डिसीजन था कांग्रेस का जिसकी वजह से तेलंगाना बना है।
बेशक।
और दूसरी तरफ जो केसीआर केसीआर का जो भ्रष्टाचार था, उससे जो नाराजगी थी, उनके विधायकों से जो नाराजगी थी, वह एक इंपॉर्टेंट फैक्टर था।
मतलब यहाँ एंटी इनकम्बेंसी काम कर रही है।
हाँ, जो खुद भी कांग्रेस ने माना।
जी।
और तीसरी बहुत अहम बात मुकुल, कि राहुल गांधी कम्युनिकेट करने में सफल रहे। यहाँ उन्होंने जो कैलेंडर जारी किया कि पहले दिन हम ये करेंगे, और कर्नाटक चुनाव का जो जीत थी कि वहाँ पर आपने कर दिखाया।
हाँ उससे काफ़ी कुछ।
आप देखिए वहाँ पे जो छह गारंटियाँ कांग्रेस ने यहाँ पर की हैं वो तकरीबन वही हैं जो उन्होंने कर्नाटक में किया है।
कर्नाटक
तो कर्नाटक में लोगों ने देखा है कि भाई ये हो गया है, ये फ़ायदा मिल रहा है, और उसको टाइम फेज में, मतलब ऐसा नहीं है कि वो ऐसे ही घोषणाएँ हैं, तो उससे एक डिस्कोर्स भी चेंज हुआ। और ख़ास तौर से जो बेरोजगारी है, क्योंकि हम सब जानते हैं, मैंने भी स्टोरी की और दर्शक भी देखें, बहुत मज़ेदार है, बरेलक्का भैंस बहन, वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, लेकिन वो यूथ आइकन बन गई। क्यों? क्योंकि बेरोजगारी का जो इशू है उसे केसीआर हैंडल नहीं कर पाए, जबकि बहुत योजनाएँ हैं केसीआर की, सिंगल वुमेन वाली योजना है, फ्री बिजली वाली योजना है, सब चीज़ें थी, लेकिन कांग्रेस उस पर
जी। अच्छा एक प्लेयर क्योंकि वहाँ bjp तो बहुत चौथे पे रहे या पहले भी चौथे पे थी, चौथे पाँच पर हाँ एमआईएम यानी एमआईएम ओवैसी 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 भी एक काफ़ी बड़े किरदार हैं इस चुनाव में।
कांग्रेस bjp के पास एक विधायक थे, बसपा के ज्यादा हैं।
तो उनकी स्थिति कहाँ देख रही है, किस तरह का उनका होल्ड?
देखिए ओवैसी मुझे लगता है कि अपना जो उनका गढ़ है उसमें कंफर्टेबल है, हैदराबाद और पूरा जो इलाका है, आ, सात सीटें उनको मिलती रही हैं और वो उसको लेकर वो भी आश्वस्त हैं, उनके इलाकों में भी मैं जहाँ पे गई हूँ वो भी आश्वस्त हैं।
जी जो हैदराबाद का पूरा
लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल जो देखना होगा और मुझे जिसमें बहुत दिलचस्पी है कि टी राजा सिंह का क्या होता है। टी राजा सिंह वह शख्स हैं जो भाजपा के इकलौते विधायक हैं जो जीते थे गोशा महल से, पुराना हैदराबाद वाला इलाका है, और उन्हें सस्पेंड किया गया क्योंकि वो नफरती भाषण देने में इस समय भारत में नंबर वन पर क्लेम करते हैं कि हम सबसे ज़्यादा नफरती भाषण दे सकते हैं।
उन्हें हटाया भी गया था, निष्कासित सस्पेंड किया गया था। जी।
टक्कर में सिर्फ हेमंत विश्व शर्मा आते हैं, असम के मुख्यमंत्री। तो वो इलाका क्या होता है, वो किधर जाता है, ये एक बहुत अहम रहेगा।
तो ये एक देखने वाली बात होगी। अब हम क्योंकि एक पांचवा राज्य है मिज़ोरम।
जी
मिज़ोरम भी आप गई, जिस मिज़ोरम को बहुत कम ध्यान दिया हिंदी मीडिया ने, जो मुख्य मीडिया कहता है खुद को, उस वहाँ आप सबसे पहले आप मिज़ोरम गई, पहले अलवर से हाँ फिर जो शुरू हुआ मिज़ोरम, वहाँ चालीस सीटें हैं, बहुमत का आंकड़ा इक्कीस हो गया।
जी। वहीं से Election पहल शुरू हुआ।
तो एमएनएफ वहाँ एक किरदार है और एक जेड पी एम आपने पिछली रिपोर्ट में बताया एक मुख्य किरदार है जो आगे, और कांग्रेस भी है, bjp भी वहाँ नहीं है, वो पसंद भी नहीं है लोगों को वहाँ। तो EXIT POLL, कुछ EXIT POLL तो जेड पी एम की सरकार वहाँ बनवा रहे हैं, पर कुछ एक त्रिशंकु विधानसभा जिसमें जेड पी एम भी है, एमएनएफ भी है, कांग्रेस भी है, तो ये इक्वेशन जो आ रही है, आपको क्या वहाँ फीडबैक मिला?
एक विधायक है वहां पर। देखिए, एक बात है कि वहां पर बड़े पैमाने पर ZPM यानी जोरम पीपल्स मूवमेंट, जो तकरीबन पाँच साल पहले ये एक मूवमेंट एक पार्टी के रूप में सामने आया, लेकिन जो इसके मुखिया हैं वो बहुत दिलचस्प हैं। लाल दुओमा, लाल दुओमा आईपीएस ऑफिसर रहे हैं, इंदिरा गांधी के समय के हैं, पुराने मजे हुए प्रशासनिक और राजनीतिक खिलाड़ी रहे हैं। ये तकरीबन आम आदमी पार्टी की तरह इसका इमरजेंस है। अगर आप देखिए तो ये मिज़ोरम की आम आदमी पार्टी है, लेकिन इसमें जो सबसे खास बात है कि इसका सेकुलर क्रेडेंशियल बहुत तगड़ा है, यानी धर्मनिरपेक्ष क्रेडेंशियल बहुत तगड़ा है। और इसने सबसे पहले कहा कि हम किसी भी सूरत में भारतीय जनता पार्टी के साथ कोई टाई अप में नहीं जा सकते, क्योंकि कांग्रेस ने जब हमला किया,
तो अगर त्रिशंकु की स्थिति आती है तो शायद कांग्रेस और जेड पी एम और जी
हाँ, और अगर कांग्रेस की मुझे लगता है कि आठ से नौ सीटें जो दिखाई जा रही, क्योंकि कांग्रेस भी रिवाइव की है मिज़ोरम में, तो अगर कांग्रेस की आठ नौ सीटें आती हैं, एमएनएफ मिजो नेशनल फ्रंट है, और उसके जो मुख्यमंत्री हैं जोरंग थामा थंगा, उन्होंने दो तीन चीज़ें बहुत अहम की मुकुल, जिसका जिक्र हमें बार बार करना ज़रूरी है।
जी हम्म
उन्होंने मणिपुर पे स्टैंड लिया। मणिपुर जब जल रहा है उस समय जो लोग आए वो वहाँ पर गए, उनको जगह दी, मैं वहाँ पे भी गई हूँ।
हम्म उसका एक असर तो है जी।
और दूसरी बात, उन्होंने साफ कहा कि मोदी जी के साथ मैं मंच शेयर नहीं करूंगा।
मंच साझा नहीं जी
और इकलौता राज्य है, इकलौता राज्य पांच राज्यों में से जहां मोदी जी चुनाव प्रचार के लिए गए नहीं, जबकि poster boy M for Mizoram, M for Modi बने वही थे।
नहीं हाँ, लेकिन वो शायद वजह वही कि मणिपुर नहीं गए तो वही वो किस मुंह से वहां जाएं।
हाँ जी हाँ, और वहां पे पिछली बार जो विधायक बने थे कांग्रेस bjp के, इस बार उन्होंने चुनाव लड़ने से भी मना कर दिया।
तो एक छोटी छोटी बात हमने पांचों राज्यों की कर ली।
तो देखिए, मुझे लगता है कि अब तो बहुत ही कम घंटे रह गए हैं और जो होने वाला होगा वो हो चुका होगा, उसमें हम आप बैठ के मूल्यांकन करेंगे और निकालेंगे किस सीट पे कितना मार्जिन रह गया।
जी जी
लेकिन ये आने के लिए, आने वाले समय के लिए ज़रूर एक चेतावनी है, क्योंकि सवाल लोकतंत्र का है।
हाँ, वो लोकतंत्र का सवाल है ना ये। जी
और इसमें सबसे बड़ी जो चिंता है, जिस बड़े पैमाने पर हम, जो कैमरे पर कैद हुआ कि किस तरह से पोस्टल बैलेट गिने गए, क्यों खोले गए भाई, किसके ऑर्डर पे खोले गए?
जी बिल्कुल।
और जो हमने देखा कि एक भाजपा के जो कैंडिडेट हैं, जो विधायक हैं, वो खुद ही जाके कह रहे हैं कि भाई मेरा बहुत पैसा खर्च हो गया है, पैसा कम करा दिया जाए, स्कॉर्पियो इतने की हो जाए, ये इतने की हो जाए।
जी जी।
तो इस तरह का जो मैनिपुलेशन है एडमिनिस्ट्रेशन का, वो लोकतंत्र के लिए खतरे की घंटी है।
वो बहुत जी। खतरे घंटी। और इसलिए बहुत महत्वपूर्ण ये सवाल हो जाता है दोस्तों, क्योंकि 2024 यानी लोकसभा चुनाव सामने है।
जी।
अगर EXIT POLL वाकई में कुछ मैनिपुलेशन कर रहे हैं, कुछ खेल कर रहे हैं, कुछ भ्रम, तो आगे, क्योंकि ओपिनियन पोल से शुरू होता है ये सब, ओपिनियन पोल से बिल्डअप होती हैं चीज़ें, धीमे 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 धीमे, जहां एक बिल्कुल पीछे होती चीज़ें उसे आगे ला दिया जाता है, फिर एक EXIT POLL आ जाता है।
जी। लेकिन मध्य प्रदेश में मुझे लगता है कमलनाथ भी बहुत मजे हुए खिलाड़ी हैं और उन्होंने जिस तरह से कॉन्फिडेंस से बोला भी है तो वो पता ही चल जाएगा कि किस तरफ है।
और जी देखिए तो जैसे भाषा ने कहा और आप सब जानते हैं कि बहुत कम घंटे रह गए हैं, तीन दिसंबर यानी रविवार के दिन सुबह ईवीएम खुलने लगेंगी और हम आपके साथ फिर बैठेंगे, भाषा भी साथ रहेंगी और हमारे वरिष्ठ साथी उर्मिलेश, अभिसार, ये सब लोग साथ रहेंगे, एक पैनल रहेगा। आपसे हम लाइव डिस्कस करेंगे, आंकड़े दिखाएंगे, चुनाव के रुझान बताएंगे और जो चुनाव के नतीजे होंगे उन पर भी बातचीत करेंगे। तो कल हमारे साथ रविवार को सुबह से जुड़े रहिएगा, हम आपके पास आते रहेंगे। फिलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।